नमस्कार दोस्तों, फिर से उपस्थित हैं हम झारखंड से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण सवालों को लेकर जो आगामी परीक्षाओं में आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। पहला सवाल है, बिरजिया के दो उपभाग कौन-कौन से हैं? तो सही जवाब है दोस्तों, दूध बिरजिया और रस बिरजिया। अगला सवाल है, बिरहोर की बस्ती को क्या कहा जाता है? तो सही जवाब है दोस्तों, टंडा। बिरहोर एक जनजाति समूह है तो उनकी बस्ती को टंडा कहा जाता है। तीसरा सवाल है, बिरहोर जनजाति के दो उपवर्ग कौन-कौन से हैं? तो सही जवाब है दोस्तों, उथलू या भूलिया जो घुमक्कड़ जनजाति है, और जांघी या थानिया जो आदिवासी कृषक हैं। घुमक्कड़ का मतलब होता है वह जनजाति जो एक स्थान पर टिकती नहीं है और इधर-उधर घूमती रहती है। आदिवासी कृषक वे हैं जो एक स्थान पर टिककर खेती करते हैं। अगला सवाल है, बिरहोर जनजाति के प्रमुख नृत्य कौन-कौन से हैं? तो इनके प्रमुख नृत्य हैं दोस्तों डोंग, लागरी एवं मुतकर नृत्य। अगला सवाल है, बैगा जनजाति किस पशु को पवित्र मानते हैं? जी हाँ, बैगा जनजाति तो बाघ को ये पवित्र मानते हैं। बाघ जो जंगल में बलशाली पशु है दोस्तों। अगला सवाल है, रांची एवं हजारीबाग के पठार किनारे अवस्थित बाह्य पठार या निम्न पठार की औसत ऊंचाई कितनी है? काफ़ी इंटरनल क्वेश्चन है। तो 300 से 450 मीटर तक इसकी ऊंचाई है। अगला सवाल है, देवघर स्थित किस मकान का उपयोग क्रांतिकारी बम बनाने तथा अपने सहयोगियों को इस दिशा में प्रशिक्षित करने में किया करते थे? बिल्कुल देवघर में। तो ये सही जवाब है सीलर बाड़ी। यहीं पर बम बनाने और सहयोगियों को ट्रेंड किया जाता था। अगला सवाल है, पंचायत समिति की स्थापना किस स्तर पर होती है? तो सही जवाब है दोस्तों प्रखंड स्तर पर। छोटा सवाल है लेकिन इम्पोर्टेंट सवाल है। अगला क्वेश्चन है, रामगढ़ राज्य की प्रथम राजधानी कौन सी थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सही जवाब है दोस्तों सिसिया। अगला सवाल है दोस्तों, सीलरबाड़ी नामक मकान से किस वर्ष बम बनाने की सामग्रियां बरामद हुईं? तो ये 1915 ईस्वी में, अभी हम लोगों ने पढ़ा इसके बारे में। देवघर स्थित सीलरबाड़ी में ही बम बनाया जाता था और जो क्रांतिकारी थे उन्हें ट्रेंड किया जाता था, यानी कि प्रशिक्षित किया जाता था। अगला सवाल है, महेशपुर राजा की रानी सर्वेश्वरी के नेतृत्व में अंग्रेजी कंपनी के शासन के विरुद्ध विद्रोह की शुरुआत किस वर्ष हुई? तो यह था दोस्तों 1781 से सत्रह वर्ष। अगला सवाल है, किसने सुतियांबे के स्थान पर चुटिया को छोटा नागपुर खास के नागवंशी राज्य की राजधानी बनाया?
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो सही जवाब है दोस्तों प्रताप राय जी ने। अगला सवाल है, किस राजा के समय ईचाक रामगढ़ राज्य की राजधानी बनी? किस राजा के समय ईचाक रामगढ़ की राजधानी बनी? तो ये थे तेज सिंह। अगला क्वेश्चन है, ईदी मी यानी कि ईदी ताइमा विवाह किस जनजाति की अनोखी विवाह है? काफ़ी इंटरनल और महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो ये असुर जनजाति हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, असुर जनजाति में हड़िया को किस नाम से जाना जाता है? हड़िया जो कि एक प्रकार की मदिरा होती है, तो इसे बोथा या झरमुई के नाम से जाना जाता है। ये भी काफ़ी इंटरनल क्वेश्चन है, तो ध्यान में रखिएगा। अगला सवाल है, अंग्रेजों ने किस विद्रोह को कुचलने हेतु उनकी भूमि को सन 1824 ईस्वी में दामी कोह में परिवर्तित कर दिया? तो सही जवाब है दोस्तों पहाड़िया विद्रोह। पहाड़िया विद्रोह इसी के समय जो है दामिन कोह एक छोटा सा भाग था पहाड़ी क्षेत्र के नीचे का, जहाँ पर संथालों को बसाया गया था और संथालों को इसलिए बुलाया गया था ताकि वे पहाड़ियों को ऊपर की ओर खदेड़ सकें। 1824 ईस्वी में इसी दामिन कोह में संथालों को बसाकर पहाड़ियों को वहाँ से हटा दिया गया था दोस्तों। हल और कुदाल के बीच की ये लड़ाई कही जाती है। अगला क्वेश्चन है, झारखंड के किस नदी को देव नदी के नाम से भी जाना जाता है? तो दामोदर नदी है सही जवाब इस क्वेश्चन का। अगला सवाल है दोस्तों, झारखंड के कुल क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत क्षेत्र में खेती होती है? तो सही जवाब है बाईस दशमलव छः आठ प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड की एकमात्र कौन सी नदी स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है? तो स्वर्ण रेखा नदी, आप सभी को पता होगा इसका जवाब, काफ़ी महत्वपूर्ण सवाल है। बीसवां सवाल है, झारखंड में कितने क्षेत्रीय विकास प्राधिकार हैं? तो पांच क्षेत्रीय विकास प्राधिकार झारखंड में स्थापित हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य का संस्थापक गोमुखी राजा के नाम से जाना जाता था? तो सही जवाब है दोस्तों पंचेत राज्य। बाईसवां सवाल है, मुगल बादशाह जहांगीर ने छोटा नागपुर खास के नागवंशी शासक दुर्जन साल को कैदी बनाकर किस किले में रखा था? काफ़ी इंटरनल और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये ग्वालियर का किला था दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरांग गोम के किसका दूसरा नाम था? यहाँ पर नाम होगा, मिसप्रिंट हो गया है, तो सही जवाब है दोस्तों जयपाल सिंह। काफ़ी इंटरनल और महत्वपूर्ण क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, सरायकेला रियासत के मूल एवं मात्र राज्य का नाम क्या था? तो पोरहाट राज्य, यहाँ पर पोराहाट लिखा हुआ है, पोरहाट राज्य सही जवाब है। अगला क्वेश्चन है, कंपनी काल में झारखंड की कौन सी जनजाति लड़ाका कोल के नाम से प्रसिद्ध थी? तो ये हो जनजाति थी। कुछ कुछ क्वेश्चंस काफ़ी महत्वपूर्ण हैं, उन पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा। तो इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए हमारे वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि फिर से ऐसे वीडियोस को आप देख सकें और इसी तरह हम आपके सामने नए नए वीडियोज़ को और कुछ महत्वपूर्ण सवालों को पेश करते रहें। धन्यवाद दोस्तों।